चलो फिर हम लोग अगस्त 2021 का करंट अफेयर्स का Economy सेक्शन देखते हैं। देखो पहला टॉपिक है नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन। अच्छा एक चीज़ समझ लो, मान लो गवर्नमेंट के पास बहुत सारा एसेट्स है, बहुत सारा इंफ्रास्ट्रक्चर एसेट्स है, जैसे मशीन्स मशीन्स वगैरह हो गया या कुछ और भी एसेट्स है, और अगर वो एसेट्स अगर वो एसेट्स काम में नहीं है और यदि वो एसेट्स पड़ा हुआ है ऐसे ही, तो गवर्नमेंट चाहेगी कि इस वाले एसेट्स से पैसा निकालने के लिए हो सकता है आप इसका मैक्सिमम यूटिलाइजेशन करो, बट अगर ये एसेट्स पड़ा हुआ है तो यदि आप, यदि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया या गवर्नमेंट ऑफ स्टेट या कोई भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अभी मान लो, अगर ये एसेट्स को प्राइवेट प्लेयर को दे दे यूज़ करने के लिए फॉर सर्टेन पीरियड्स, और उसके बाद बोले कि आप इस एसेट्स को वापस से मुझे लौटा देना after a particular interval of time, अगर ऐसा पूरा सीरीज़ होता है, एसेट्स प्राइवेट प्लेयर ने यूज़ कर लिया, उसके बाद फिर से गवर्नमेंट को ये एसेट्स लौटा दिया गया, इसी को बोलते हैं asset monetization. Asset monetization in short समझने के लिए, ठीक है, थोड़ा सा इससे रिलेट कर सकते हो, थोड़ा सा डिफरेंट भी चीज़ें हो सकती है। तो नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा लॉन्च करा गया है एसेट को मोनेटाइज करने के लिए of various brownfield infrastructure assets के लिए। समझ में आ गया? तो यही है नेशनल, ये है एसेट मोनेटाइजेशन, और इसके लिए एक स्कीम निकाला गया या एक मान लो कि एक रोड मैप तैयार किया गया है जिसका नाम है नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन। तो ये सब चीज़ आप पढ़ लोगे तो ये समझ में आ जाएगा। तो एक दो चीज़ आपको समझ में आया होगा, जब एसेट्स को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया किसी प्राइवेट प्लेयर को दे रही है एसेट मोनेटाइजेशन में, तो यहाँ पे एसेट्स गवर्नमेंट का ही रह रहा है, बट कुछ दिन के लिए ये एसेट्स किसके पास जा रहा है, प्राइवेट प्लेयर के पास जा रहे हैं। तो अगर आपसे क्वेश्चन में पूछ दे कि इसमें जो है आपका परमानेंट, परमानेंट ट्रांसफ़र होता है एसेट्स का, तो वो स्टेटमेंट सही होगा कि गलत होगा? तो वो एसेट्स, वो स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। चलो इसी से रिलेटेड चीज़ें इसमें समझाई गई है, अंडरलाइन पार्ट को कम से कम देख लेना। अब ये इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि यहाँ पे asset monetization, disinvestment, strategic disinvestment और प्राइवेटाइजेशन में डिफरेंट डिफरेंस बताया गया है। एसेट मोनेटाइजेशन तो मैंने बता दिया, देखो यहाँ पे लिखा हुआ temporary transfer to private entity, ये सब। डिसइन्वेस्टमेंट क्या है? देखो दो तरह का चीज़ सुनते हो, डिसइन्वेस्टमेंट और स्ट्रैटेजिक डिसइन्वेस्टमेंट। मान लो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को, मान लो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एक पीएसयू है, मान लो एक पीएसयू एक कंपनी मान लो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का है, उसका सब कुछ कंट्रोल गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पास है, मेजोरिटी स्टेक, वर्ड सुनना अच्छे से, मेजोरिटी स्टेक फॉर एग्जांपल 51% से ज़्यादा अगर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का है तो इस पे manager, managerial power, administration power mostly किसका होगा, तो ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का होगा, ठीक है, ये चीज़ आपने पता होगा। लेकिन मान लो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एक कंपनी है, अभी समझ में आएगा अच्छे से, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एक कंपनी है और इसमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का 85% स्टेक है, मान लो 85% स्टेक है, तो डिसइन्वेस्टमेंट किसको करेंगे कहेंगे और स्ट्रैटेजिक डिसइन्वेस्टमेंट किसको कहेंगे वो अभी आपको समझ में आएगा। स्ट्रैटेजिक डिसइन्वेस्टमेंट अगर 85% शेयर है, 85% शेयर है और यदि ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इसका 20% शेयर बेच देती है तब भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पास कितना रहेगा, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पास इस केस में रहेगा 65% शेयर। तो इसको बोलेंगे डिसइन्वेस्टमेंट। मतलब क्या कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने क्या करा है, अपना शेयर बेचा है, अपना कुछ शेयर बचा है, लेकिन तब भी जो है 51% से ज़्यादा शेयर है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का, 65% है ना, तो ये हो गया डिसइन्वेस्टमेंट वाला पार्ट, ठीक है। और यहाँ पे अभी भी कंट्रोल और या ऑनरशिप गवर्नमेंट के पास है, लेकिन एक और कंडीशन मान लो कि यदि इसका, यदि इसका 40% शेयर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बेच देती है तो यहाँ पे कितना रह जाएगा, 45% ही शेयर रहेगा गवर्नमेंट का। तो इस केस में हो सकता है ओनरशिप वगैरह, ओनरशिप वगैरह किसके पास चले जाए, जिस कंपनी को बेचें। फॉर अगर मान लो प्राइवेट सेक्टर में किसी कंपनी को बेचा गया है तो प्राइवेट सेक्टर में अ, उस वाले प्राइवेट कंपनी का यहाँ पे ओनरशिप आ जाएगा, तो इसको बोलेंगे स्ट्रैटेजिक डिसइन्वेस्टमेंट। इसमें क्या हुआ, ओनरशिप ट्रांसफर्ड हो गया, ठीक है, समझ में आ गया स्ट्रैटेजिक डिसइन्वेस्टमेंट, बहुत बढ़िया। प्राइवेटाइजेशन में तो आपको पता ही होगा, जब गवर्नमेंट शेयर होल्डिंग कोई भी एसेट्स में 51% से कम हो जाता है तो वैसे वाले को, उस वाले कंपनी को एक तरह से बोला जा सकता है कि वो वाला कंपनी एक तरह से प्राइवेटाइज कर दिया गया, अगर वो प्राइवेट गवर्नमेंट का शेयर 51% से कम हो गया तो प्राइवेटाइजेशन उसको बोला जा सकता है। चलो ठीक है, उसके बाद देख लो ये जो नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन है इसके बारे में आपने ध्यान रखना है। ये इन्वॉल्व करेगा common framework for monetisation of core assets. Core assets का ही सिर्फ मोनेटाइजेशन का बात इसमें करा जा रहा है, आ, सिर्फ नहीं, ये आप बोल सकते हो कि ये, अ, कोर एसेट्स के मोनेटाइजेशन के बारे में बात करेंगे। ये देख लेना सिर्फ कोर एसेट्स है और भी कुछ है डिटेल्स में हो सकता है आप पढ़ो तो अच्छे समझ में आ जाए। उसके बाद monetisation through disinvestment and monetisation of non core assets, हाँ यहाँ पे लिखा हुआ है have not been included in the N M P. National monetisation pipeline में आपका क्या चीज़ कवर्ड है, कोर एसेट्स कवर्ड है, और क्या कवर्ड नहीं है, तो नन कोर एसेट्स और नन कोर एसेट्स और जो मोनेटाइजेशन डिसइन्वेस्टमेंट के थ्रू हो रहा है वो चीज़ इंक्लूडेड नहीं है। ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके prelims पॉइंट ऑफ व्यू से।
चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग। देखो यहाँ पे भी कुछ कुछ चीज़ें लिखा हुआ है। रिसेंटली द आर, देखो आरबीआई ने अभी रिलीज करा है फाइनेंशियल इंक्लूजन इंडेक्स। कौन सा इंडेक्स? एफआई इंडेक्स। ये आरबीआई ने अभी क्या करा है, आपका रिलीज करा है। तो पूछा जा सकता है फाइनेंशियल फाइनेंशियल इंक्लूजन इंडेक्स जो है किसके द्वारा निकाला गया है, तो आपने पता होना चाहिए आरबीआई के द्वारा। यहाँ पे आपको पता होगा कि आरबीआई ने रिकमेंड करा था national strategy for financial inclusion 2019-2024 तक, ठीक है। उसके बाद एक चीज़ और याद रखना, जो फाइनेंशियल जो तुम्हारा ये है, ये जो फाइनेंशियल इंक्लूजन वाला जो इंडेक्स है, इस इंडेक्स में, इस इंडेक्स का कोई भी बेस ईयर नहीं है, doesn't have a base year, base year नहीं है इसका, ये आपने पता होना चाहिए। उसके बाद नियो बैंक्स क्या होता है? नियो बैंक्स एक तरह का फिनटेक प्लेटफॉर्म्स है, फिनटेक प्लेटफॉर्म्स है जिसका सिर्फ और सिर्फ डिजिटल प्रेजेंस है, सिर्फ डिजिटल प्रेजेंस होता है। मतलब क्या, ये जो बैंकिंग टाइप का काम करता है, फिनटेक वाला काम करता है, बट ये सिर्फ और सिर्फ डिजिटल प्रेजेंस होता है और इसका फिजिकल ब्रांचेज नहीं होता है, नो फिजिकल ब्रांचेज। ये दो कंडीशन आपने पता होना चाहिए न्यू न्यू बैंक्स को। न्यू बैंक्स के बारे में ये बेसिकली बैंकिंग सर्विसेज सब प्रोवाइड करती है, जैसे कि savings account, instant loans, credit cards, mutual funds and fixed deposits, ये सब प्रोवाइड करती है। ये सब देख लेना, they do this via tie ups with RBI licensed banks, ये सब देख लेना। ये आपने पता होना चाहिए कि इनका फिजिकल प्रेजेंस नहीं होता है, ओनली अ डिजिटल प्रेजेंस होता है इसका। और याद रखना, there is no such category of banks under RBI rules, ठीक है। चलो, रेट्रोस्पेक्टिव टैक्सेशन क्या होता है आपका? मान लो, मान लो आज कितना तारीख हो गया, आज हो गया चार मार्च, चार मार्च। यहाँ पे क्या होगा, अगर मान लो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने चार मार्च को कोई भी, चार मार्च को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने मान लो कोई भी आपका टैक्स रूल्स बनाया, टैक्स के रिलेटेड लॉ बनाया, ठीक है, बट ऐसे टैक्स से रिलेटेड लॉ बनाया है कि ये चीज़ पाँच मार्च 2022 है ना, अगर ये चीज़ नाइनटीन नाइन्टी दो मार्च इसमें लिखा रहेगा कि ये जो रूल्स है या टैक्स वाला रूल्स है दो मार्च 1990 से अप्लाई होगा, तो बना तो रहे हैं अभी चार मार्च को, बट ये अप्लाई कब से होगा, चार दो मार्च 1990 से। तो इसी को बोलेंगे रेट्रोस्पेक्टिव टैक्सेशन। मतलब क्या कि बना अभी रहे हैं लेकिन पहले से ही, पहले वाला टैक्सेशन को भी इसमें इंक्लूड करा जाएगा, इसको बोलेंगे रेट्रोस्पेक्टिव, रेट्रोस्पेक्टिव टैक्सेशन। तो इसी में कुछ कुछ चीज़ें आपको पता होना चाहिए कि टैक्सेशन अमेंडमेंट वगैरह कुछ कुछ हुआ है, ठीक है, जो कि स्क्रैप कराए, scrapping the 2012 retrospective tax law, ये सब कुछ कुछ है। अगर डिटेल्स पढ़ना होगा तो पढ़ लेना अच्छे से। रेट्रोस्पेक्टिव टैक्सेशन मैंने बता दिया, यहाँ पे इस दोनों टर्म को अच्छे से अगर समझने का मन होगा तो समझ लेना, एक्सप्रोप्रिएशन और फेयर एंड इक्विटेबल ट्रीटमेंट।
चलो एक दो चीज़ जान लो, ये जो आपका टैक्स के रिलेटेड जो राइट है, जैसे कि राइट टू टैक्स, ये कोर सोवरेन पावर है। मतलब क्या, सोवरेन पावर गवर्नमेंट का जो है ये सोवरेन पावर है, वो अपने हिसाब से टैक्स वगैरह लगा सकती है, ये आपने पता होना चाहिए। उसके बाद private sector participation in railways, इसमें आपने पता होना चाहिए कि इंडियन रेलवे जो है ये fourth largest rail network in the world है। किसके बाद? After United States, China and Russia, इस, इसके बाद है। एक मिनट रुकना थोड़ा सा, थोड़ा सा। हम्म, हाँ हाँ जी हाँ जी, फिर से स्टार्ट करते हैं, वो थोड़ा सा आ, ये था। चलो कोई नहीं, private sector participation in railways देख लो। इसमें आपने क्या क्या पता होना चाहिए कि इससे रिलेटेड कुछ कुछ कमिटीज़ के बारे में आपने पता होना चाहिए। जैसे साम पित्रोडा कमेटी किससे रिलेटेड है ये पता होना चाहिए, विवेक देबरॉय कमेटी किससे रिलेटेड है ये सब आपने पता होना चाहिए। और क्या था, Indian railways fourth largest rail network the world है, किसके बाद? यूनाइटेड स्टेट्स, चाइना और रशिया के बाद, ये भी पता होना चाहिए। और ये सब मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत पॉइंट्स मैंने छोड़ रखा है, मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से आप ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है और आपने पढ़नी चाहिए अच्छे से ये सब चीज़। चलो ठीक है, आगे चलते हैं। उसके बाद है national mission on edible oils oil palm, N M E O और ओ पी, ये आपका सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है। ये प्रमोट करेगा domestic cultivation of oil palm in the next five years, ये सब देख लेना। चलो, it will subsume the, ये जो N M E O O P वाला जो स्कीम है ये सबस्यूम करेगा the current national food security mission oil palm programme. ये देखना होगा तो देख लेना। ये बेसिकली इसका फोकस रहेगा, स्पेशल फोकस रहेगा इस स्कीम का नॉर्थ ईस्ट वाला जो रीजन है और अंडमान एंड निकोबार आइलैंड वाला जो रीजन है, ये सब। चलो और भी बहुत कुछ है, थोड़ा बहुत अगर मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं ये सब टॉपिक। मैंने बोल रखा है कि ये prelims ओरिएंटेड कुछ कुछ लेक्चर्स मैं ले रहा हूँ अभी कुछ टाइम से। चलो यहाँ पे पूछा जा सकता है इस सबसे रिलेटेड कि R S P O, green palm, sustainable palm oil coalition, ये सबसे पूछा जा सकता है क्या कि राउंड टेबल या आर एस पी ओ, ये समटाइम्स इन न्यूज़ ये क्या चीज़ से रिलेटेड है, ग्रीन पाम ये क्या चीज़ से रिलेटेड है, तो आपने पता होना चाहिए ग्रीन पाम जो ये एक तरह का सर्टिफिकेट ट्रेडिंग टाइप का प्रोग्राम है जो कि अलाउ करता है कंज्यूमर को purchase sustainable oil, sustainable palm oil certificates, ये सब चीज़ के लिए आपको अलाउ करता है ग्रीन पाम। उसके बाद उसी तरह से round table on sustainable palm oil क्या है, ये not for profit international membership organisation है, ये सब आपने पता होना चाहिए। चलो livestock sector of India mains point of view से बहुत important, prelims point of view से कुछ कुछ जो ट्वेंटी लाइव स्टॉक सेंसस था उसके बारे में डिटेल्स एक बार देख लो। जैसे वर्ल्ड्स का highest livestock livestock owner, ठीक है, इंडिया है, first in the total buffalo population India के पास, second in the goat population India के पास, third in sheep population India के पास। तो क्या चीज़ था, highest, highest Livestock owner, livestock owner India, first in total buffalo population, buffalo population India, second in total goat population, third in sheep population. ये सब इंडिया पता होना चाहिए। सॉरी चले गया, कहाँ चले गया, चलो हम्म, ये सब आपने पता होना चाहिए। उसके बाद second largest poultry market world में किसका, इंडिया का। Second largest poultry market in the world, second largest producer of fish, second largest aquaculture nation in the world. तो ये पॉइंट आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो गया, ये वाला चीज़। चलो उसके बाद स्मार्ट मीटर्स। स्मार्ट मीटर्स क्या होता है, इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आ सकते हैं आपका कि इसमें से कौन-कौन सा एडवांटेजेस या डिसएडवांटेजेस है of smart meters. Most chances है एडवांटेजेस के बारे में पूछा जा सकता है कि स्मार्ट मीटरिंग का बात किया जा रहा है, स्मार्ट मीटर्स के बारे में बात किया जा रहा है, तो आप बताओ कि इसका क्या-क्या एडवांटेजेस है, पता होना चाहिए। ठीक है, देखो एडवांस मीटरिंग इंफ्रास्ट्रक्चर क्या होता है, ये एक तरह का इंटीग्रेटेड सिस्टम है जो कि बहुत, अ, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर कंपोनेंट्स को इंटीग्रेट करके बनाया जाता है। जैसे कि, अ, स्मार्ट मीटर्स हो गया, कम्युनिकेशन नेटवर्क्स हो गए, ठीक है, अ, मीटर डाटा एक्विजिशन सिस्टम हो गया, मीटर डाटा मैनेजमेंट सिस्टम। देखो which enables two way communication between utilities and customers. Basically advance metering infrastructure मान लो ये एक तरह से इंटीग्रेटेड सिस्टम है, बहुत सारे हार्डवेयर्स और सॉफ्टवेयर्स को मिला के ये एक तरह का इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने के बारे में बात करा जा रहा है। ठीक है, देखो यहाँ पे लिखा हुआ है ये जो आपका, अ, अच्छा एक चीज़ आपने पता होगा, जो आपका स्मार्ट मीटर्स एक तरह का प्रीपेड स्मार्ट मीटर्स भी हो-, कहा जा सकता है इसको। मतलब क्या, मतलब क्या, जैसे आप लोग अभी रिचार्ज करते हो ना, अभी रिचार्ज करते हो प्रीपेड फ़ोन में, प्रीपेड मोबाइल में रिचार्ज करते हो, तो क्या होता है, अगर आपने 179 का या हमने 179 का रिचार्ज करा है तो ये रिचार्ज समथिंग कुछ टाइम तक के लिए वैलिड होगा, या इसको आप यूज़ कर सकते हो किसी भी तरह से। या एक याद है पहले हम लोग रिचार्ज करते थे 100 रुपये का, 50 रुपये का ऐसे, और जब टॉक टाइम ख़त्म हो जाता था तो फिर से रिचार्ज करना पड़ता था। उस टाइप से कुछ ऐसा हो सकता है, एग्जैक्टली हो सकता है कुछ कुछ डिफरेंसेस हो। मतलब क्या कि मान लो 100 रुपये या 500 रुपये का आपने रिचार्ज कर दिया अपने मीटर को, अब उसके हिसाब से आप उसको यूज़ कर सकते हो। प्रीपेड स्मार्ट मीटर्स इसको बोला जा सकता है। ये बहुत कुछ को कंट्रोल कर सकता है, मतलब आप किस हिसाब से इलेक्ट्रिसिटी यूज़ कर रहे हो, कहाँ पे कैसे यूज़ कर रहे हो, कैसे यूटिल-, यूटिलाइज़ कर रहे हो, इसका बहुत अच्छे से यूटिलाइजेशन वगैरह smart metering system, smart meters देख सकता है। ये ट्रैक कर सकता है एनर्जी कंजम्पशन को, ये सब चीज़ भी यहाँ पे हो सकता है। अब आपके पास एक चीज़ इंपॉर्टेंट आपको पता होना चाहिए, ई ई एस एल क्या है। ई ई एस एल क्या है? ई ई एस एल एक तरह का ज्वाइंट वेंचर है between 4 C P S U, central P S Us, जॉइंट वेंचर किसका है? चार पी एस यूज़ का है, सेंट्रल पी एस यूज़ का है। क्या नाम है उसका? N T P C, R E C, P F C और पावर ग्रिड। ये सब का क्या है? जॉइंट वेंचर है, ठीक है। ये इम्प्लीमेंट, ये जो ई ई एस एल है ना, ये ई ई एस एल यही इम्प्लीमेंट कर रहा है smart meter national programme in India. Smart meter national programme in India कौन इम्प्लीमेंट कर रहा है? तो ई ई एस एल कर रहा है। तो ई ई एस एल है क्या? तो ये ज्वाइंट वेंचर है। अच्छा भाई, ज्वाइंट वेंचर किसका है? तो चार सी पी एस यू का है। अच्छा कौन सा चार P C P S U का है? तो N T P C, R E C, P F C, power grid. बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ से बन सकते हैं। चलो चलो ठीक है, अब आपका ये वाला अगस्त मंथ का prelims oriented current affairs मैंने विजन के करवा दिए, ठीक है। चलो ठीक है, thank you.